क्या type 1 diabetes क्यूरेबल है? तो गाइस आज इसी के बारे में बात करेंगे। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं टोपी क्यों पहना हुआ हूँ, जैकेट क्यों पहना हुआ हूँ। सो गाइस रात के 12 बज रहे हैं और काफ़ी ठंड है और ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज आप लोग को देना है, क्योंकि कुछ लोग जो है ये दावा कर रहे हैं कि type 1 diabetes जो है वो क्यूरेबल है। तो इसके बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे और आप लोग के लिए जानना बहुत ज़रूरी है और मेरा फ़र्ज़ ये बनता है कि मैं आप लोग तक सही मैसेज पहुंचाऊं। तो इसलिए गाइस रात के 12 बजे ये वीडियो बना रहा हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr. Anupam Ghose है, मैं एक diabetes coach हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो गाइस क्या type 1 diabetes क्यूरेबल है? तो गाइस कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि अगर आपके बच्चे को या किसी को भी type 1 diabetes है तो वो आपके बच्चे के type 1 diabetes जो है वो क्योर कर देंगे और उनके पास कुछ केस स्टडीज भी है। तो गाइस आज का वीडियो जो है वो दिल से बात करेंगे आपसे, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और इस समय वैसे सारे लोग सो रहे होंगे और मुझे भी काफ़ी नींद आ रहा है, लेकिन क्या करें, ये मैसेज पहुंचाना आप लोग तक बहुत ज़रूरी है। और प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो हो सकता है कि कल किसी का जान भी चला जाए। और अगर किसी का जान जाता है और आप इस वीडियो को नहीं शेयर करेंगे तो उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ आप खुद होंगे। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि type 1 diabetes और टाइप 2 diabetes क्या होता है। तो गाइस type 1 diabetes में आपका बॉडी जो है इंसुलिन सिक्रीट नहीं करता है, जिसकी वजह से आपको बाहर से इंसुलिन लेना बहुत ज़रूरी है। और इंसुलिन जो है ये एक लाइफ सेविंग ड्रग है। किसके लिए? Type 1 diabetes मरीज के लिए। और टाइप 2 diabetes क्या होता है? गाइस टाइप 2 diabetes में आपका बॉडी जो है इंसुलिन रेजिस्टेंट होता है। इनफैक्ट अगर आप किसी टाइप 2 diabetes के मरीज का फास्टिंग इंसुलिन टेस्ट कराएंगे तो आप देख सकते हैं कि उनका फास्टिंग इंसुलिन हमेशा या तो नॉर्मल लिमिट में रहेगा या फिर नॉर्मल लिमिट से ज़्यादा ही रहेगा। तो इसका मतलब है कि उनका बॉडी इंसुलिन तो प्रोड्यूस कर रही है, लेकिन उनका बॉडी इंसुलिन से रेजिस्टेंट है, जिसकी वजह से उनका ब्लड शुगर लेवल हाई होता है। तो इसीलिए टाइप 2 मरीज को इंसुलिन देना बिल्कुल भी ठीक नहीं है, ये मैं मानता हूँ। टाइप 2 diabetes मरीजों को इंसुलिन नहीं देना चाहिए, लेकिन type 1 के मरीज जो है वो इंसुलिन के बिना नहीं जी सकते, क्योंकि उनका पैनक्रियाज जो है वो इंसुलिन बना ही नहीं रहा है। और जब इंसुलिन बॉडी में बन ही नहीं रहा है तो आपको बाहर से इंसुलिन लेना ही पड़ेगा। लेकिन कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं कि वो type 1 diabetes को भी क्योर कर देंगे, आपको इंसुलिन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो गाइज इसके लिए आपको एक सिंपल टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है और वो है फास्टिंग इंसुलिन टेस्ट। लेकिन कई बार क्या होता है कि लोग इंसुलिन लेते रहते हैं तो फास्टिंग इंसुलिन टेस्ट जो है वो गड़बड़ आ सकता है। तो इसीलिए हम एक और टेस्ट कराते हैं और वो है फास्टिंग सी पेप्टाइड टेस्ट। अगर आप फास्टिंग इंसुलिन टेस्ट या फास्टिंग सी पेप्टाइड टेस्ट कराएंगे तो जिनको भी type 1 diabetes है, आप देख सकते हैं कि सी पेप्टाइड लेवल या फास्टिंग इंसुलिन लेवल बहुत कम होता है या बिल्कुल ही नहीं होता है। मतलब आपका बॉडी जो है बिल्कुल ही प्रोड्यूस नहीं कर रहा है इंसुलिन। तो आप समझ सकते हैं कि उस कंडीशन में आपको बाहर से इंसुलिन लेना ही पड़ेगा। तो गाइज मैं आप लोग को वार्न कर रहा हूं कि अगर आपके बच्चे को या आपके परिवार में किसी को भी type 1 diabetes है और वो इंसुलिन ले रहे और किसी ऐसे वीडियो आपने देखा कि जिसमें वो कह रहे हैं कि इंसुलिन नहीं लेना चाहिए, इंसुलिन बंद कर दीजिए और इंसुलिन बंद करके सिर्फ सुबह फल खिलाइए और सब्जी खिलाइए, तो गाइज ये एक बहुत ही बड़ा ब्लंडर करेंगे आप, क्योंकि आप अपने बच्चे के जान भी ले सकते हैं। अब मैं समझाता हूं कि ये प्रोसेस में ऐसा क्यों होता है। तो गाइज देखिए, अगर आपके बॉडी इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं कर रही है और आप बाहर से इंसुलिन नहीं ले रहे, लेकिन आप फल खा रहे हैं, सब्जी खा रहे हैं या फिर हाई कार्ब डाइट ले रहे हैं, उससे क्या होता है कि आपके शरीर में बहुत ज़्यादा ग्लूकोज हो जाता है, लेकिन वो प्रॉपर तरीके से यूज़ नहीं हो पा रहा है, क्योंकि इंसुलिन जो है वो ग्लूकोज को आपके सेल्स में ड्राइव करता है, लेकिन आपके बॉडी में इंसुलिन है ही नहीं। तो क्या होता है कि आपके ब्लड में शुगर लेवल बहुत हाई हो जाता है, लेकिन वो इंसुलिन की कमी की वजह से वो ग्लूकोज को यूज नहीं कर पाते हैं, तो इसलिए आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है। लेकिन आपके बॉडी को एनर्जी की जरूरत होती है, तो आपके बॉडी को लगता है कि आपके बॉडी में कार्बोहाइड्रेट नहीं है या एनर्जी नहीं है, तो वो क्या करता है कि वो फैट सेल्स को ब्रेक डाउन करना शुरू कर देता है और फैट को ब्रेक डाउन करके कीटोन्स रिलीज करता है ताकि आपके बॉडी को एनर्जी मिले। लेकिन जब भी आपके बॉडी में कीटोन्स रिलीज होगा और आपके ब्लड में ऑलरेडी हाई ब्लड शुगर होता है, तो उस कंडीशन में आपको डायबिटिक कीटोएसिडोसिस होने का चांस है। और अगर आप डायबिटिक कीटोएसिडोसिस में चले गए तो आपका बच्चा, आपका परिवार के जो भी शख्स है जिनको भी type 1 diabetes है, वो डायबिटिक कोमा में चले जा सकते हैं और फाइनली उनका डेथ भी हो सकता है। अब डायबिटिक कीटोएसिडोसिस क्या होता है, अगर आप लोग नहीं जानते हैं और जानना चाहते हैं तो इस लिंक को क्लिक करके उसके बारे में जान सकते हैं। इस पे मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है। तो गाइज मैं आप लोग को फिर से वार्न कर रहा हूं कि प्लीज इस तरह के वीडियो अगर आप लोग देखते हैं और इस तरह के क्वैक लोगों के चंगुल में आ जाता है तो प्लीज सावधान हो जाइए। मैं आप लोग को ये वार्न कर रहा हूं, ये गलती आप लोग मत करिए। और मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूं जिनको टाइप 2 diabetes है और वो भी इस तरह के डाइट फॉलो कर रहे थे कि सुबह उठ के 12 बजे तक सिर्फ फल खा रहे थे और फिर लंच में और डिनर में खाना खाने के पहले पहले सलाद खा रहे थे, उसके बाद जो भी खा रहे थे। लेकिन एक साल के अंदर उनको समझ में आ गया कि ये प्रोसेस जो है ये काम नहीं करता है और उनका शुगर लेवल जो है वो बढ़ने लगता है। तो गाइज अगर आप भी इस तरह के कोई डाइट फॉलो कर रहे थे और आपका शुगर लेवल बढ़ गया है तो प्लीज़ नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए ताकि बाकी लोगों को भी पता चल सके कि आपको भी इस तरह से प्रॉब्लम हुआ है और आप भी इस तरह से प्रॉब्लम फेस किया है और इस तरह के जो डाइट है, जो फल और सब्जी, इससे आपका डायबिटीज़ ठीक नहीं हुआ, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करिए और जितना ज़्यादा कमेंट करेंगे उतना बाकी लोगों तक आ, ये मैसेज पहुंचेगा। और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें, जितना ज़्यादा आप लोग शेयर करेंगे उससे काफ़ी लोगों की जान बच सकती है। क्योंकि मैं जानता हूं कि अभी कुछ लोग जो है वो type 1 diabetes भी जिनको है वो इंसुलिन बंद करके सिर्फ और सिर्फ फल खिलाएंगे और सब्जी खिलाएंगे और ये एक बहुत ही ब्लंडर होगा और एक बहुत ही डिजास्टर होगा। और आपके परिवार के जिनको भी type 1 diabetes है और ये चीज़ अगर आप कर रहे हैं तो आपके बच्चे को डायबिटिक कीटोएसिडोसिस हो सकता है और ये एक बहुत ही खतरनाक सिचुएशन हो सकता है। तो गाइज, जो लोग भी मुझे नहीं जानते हैं तो मैं सबसे पहले आप लोग को बता दूं कि मैं एक क्वालिफाइड MBBS डॉक्टर हूं और साथ ही साथ मैं एक diabetes coach भी हूं। और इतना ही नहीं, मैंने खुद अपना डायबिटीज़ जो है रिवर्स किया है ढाई से तीन साल पहले और मैं काफ़ी लोगों का डायबिटीज़ रिवर्स कर चुका हूं और इसी प्रोसेस में लगा हुआ हूं। लेकिन जब तक आपके पास सही इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंचेगा तब तक आप भटकते रहेंगे, आप गुमराह होते रहेंगे। अभी कुछ दिन पहले ही एक वीडियो बनाया मैंने, डॉक्टर्स वर्सेस बाबास। उस वीडियो को देखिए, उस वीडियो में मैंने समझाया है कि कहाँ डॉक्टर्स लोग गलत है और कहाँ बाबास लोग भी गलत फायदा उठा रहे हैं। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस लिंक को क्लिक करिए और उस वीडियो को भी जरूर देखिए। तो गाइस, सबसे पहले तो ये है कि जो डॉक्टर्स है वो सिर्फ एविडेंस बेस्ड मेडिसिन को फॉलो करते हैं, लेकिन वो भूल जाता है कि जो एविडेंस बेस्ड मेडिसिन होता है वो एक क्लिनिकल सेटअप में होता है, लेकिन वो रियल वर्ल्ड में, प्रैक्टिकल वर्ल्ड में कई बार वो काम नहीं आता है। तो इसीलिए अपना क्लिनिकल नॉलेज, क्लिनिकल एक्सपीरियंस ये इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ और सिर्फ ब्लाइंडली एविडेंस पे भरोसा नहीं करना होता है और हर व्यक्ति जो है, हर इंडिविजुअल जो है वो अलग है। तो इसीलिए अगर किसी का भी डायबिटीज ठीक करना है तो इसीलिए प्रिसीजन न्यूट्रिशन का इस्तेमाल करना चाहिए। अब प्रिसीजन न्यूट्रिशन क्या होता है? तो गाइस, मैं अपने diabetes reversal के दौरान प्रिसीजन न्यूट्रिशन का इस्तेमाल करता हूं। अब बहुत से लोग जो है वो प्रिसीजन न्यूट्रिशन के बारे में नहीं जानते होंगे, तो मैं आप लोग को समझा देता हूं कि प्रिसीजन न्यूट्रिशन का क्या मतलब होता है। प्रिसीजन न्यूट्रिशन का मतलब होता है एक प्रिसाइज न्यूट्रिशन, यानी कि एक कस्टमाइज्ड न्यूट्रिशन। हर इंडिविजुअल जो है वो अलग है, आप अलग है, मैं अलग हूं। मैंने एक तरीके से अपना डायबिटीज रिवर्स किया, वही डाइट में अगर आपको प्रिस्क्राइब कर दूं तो शायद आप रिवर्स ना कर पाए। तो इस तरह से कस्टमाइज्ड करने पड़ते हैं हर व्यक्ति के हिसाब से। कोई साउथ इंडिया में रहता है, कोई नॉर्थ इंडिया में रहता है, कोई यूएस में रहता है, कोई इंग्लैंड में रहता है, कोई ऑस्ट्रेलिया में रहता है। सबके डाइट जो है, सबके लाइफस्टाइल जो है वो बिल्कुल अलग होता है। तो इसीलिए अपने लाइफस्टाइल के हिसाब से, अपने कल्चर के हिसाब से अपने डाइट को कस्टमाइज करना पड़ता है और इसी को बोलते हैं प्रिसीजन न्यूट्रिशन। तो अगर आप भी अपना डायबिटीज रिवर्स करना चाहते हैं थ्रू प्रिसीजन न्यूट्रिशन, तो आप मेरा diabetes reversal प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं और मेरा diabetes reversal प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत से लोग मेरे से पूछते हैं कि आपके प्रोग्राम में ऐसा क्या खास बात है या आपके प्रोग्राम में आप क्या सिखाते हैं? तो गाइज मैं फिर से दोहरा रहा हूँ कि मेरा जो प्रोग्राम है वो प्रिसीजन न्यूट्रिशन के ऊपर है। प्रिसीजन न्यूट्रिशन बेस्ड होता है। हर व्यक्ति का ईटिंग हैबिट अलग है, डाइटरी पैटर्न अलग है, लाइफस्टाइल अलग है। बेस्ड ऑन दैट वो सारे चीज़ कस्टमाइज्ड किया जाता है। प्रॉपर न्यूट्रिशन के बारे में आप लोग को सिखाया जाता है। आप फल भी खा सकते हैं, आप सब्जी भी खा सकते हैं, आप अंडा भी खा सकते हैं, आप डेयरी प्रोडक्ट्स भी खा सकते हैं। डिपेंडिंग कि आपका लाइफस्टाइल कैसा है, आपका ईटिंग हैबिट क्या है, आपका प्रेफरेंस क्या है, उसके हिसाब से सारे चीज़ कस्टमाइज़ किया जाता है। ना कि ये कि बस सुबह उठ के फल खाइए और फिर पहले सलाद खाइए, एनिमल प्रोडक्ट सारे बंद कर दीजिए, दूध मत पीजिए, दही मत खाइए, कोई भी एनिमल प्रोटीन मत लीजिए। गाइज ऐसा काम नहीं होता है। प्रिसीजन न्यूट्रिशन से हम डिसाइड करते हैं कि आपको क्या ज़रूरत है, आपकी क्या रिक्वायरमेंट है, आपकी कितनी प्रोटीन रिक्वायरमेंट है, आपकी कितनी कार्बोहाइड्रेट रिक्वायरमेंट है, आपकी कितनी फैट रिक्वायरमेंट है। सब व्यक्ति जो है वो अलग-अलग होते हैं और उसके बेसिस पे हम कस्टमाइज करते हैं और उसके बाद ये प्रोसेस जो भी फॉलो करता है वो अपना डायबिटीज़ रिवर्स कर पाते हैं। तो गाइज इस वीडियो को शेयर करना ना भूले, क्योंकि आज अगर आपने ये वीडियो नहीं शेयर किया तो काफ़ी लोगों का जान भी जा सकता है। मैं समझ पा रहा हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि काफ़ी लोग जो है वो इंसुलिन बंद कर देंगे अभी, जिनको type 1 diabetes है उनके लिए खास करके ये वीडियो बना रहा हूँ, उनके लिए खास करके ये बात बोल रहा हूँ। ये इंपॉर्टेंट मैसेज उन लोगों के लिए है जिनको भी type 1 diabetes है। प्लीज़ आप अपना इंसुलिन मत बंद करिए बिना अपने डॉक्टर के कंसल्ट किए हुए। बिल्कुल ये सब क्वैकरी पे मत जाइए। ये सब वीडियोज़ अगर आप देख के अगर आप अपना इंसुलिन बंद कर देंगे तो कल को अगर कुछ हो जाता है तो उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ आप खुद होंगे। इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने भी इस तरह की कोई डाइट फॉलो किया, सुबह उठ के आप फल खा रहे हैं और सिर्फ पहले सलाद खा रहे हैं लंच में और डिनर में, उसके बाद बाकी चीज़ खा रहे हैं, और अगर आपका शुगर लेवल कंट्रोल नहीं हुआ है तो नीचे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए आपका क्या एक्सपीरियंस रहा ये सब डाइट फॉलो करके। और अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है तो बिना सब्सक्राइब किए हुए इस चैनल से मत जाना। Thank you.